हाई स्टुएंट्स इन आवर लास्ट लेक्चर वे अलबेडिस्केस आवर दा बैटल अपक्सर हाव दा इस्ट इंडिया कंपानी एक्स्पैंड हिस रूल इन बेंगल बक्सर यूद के बाद कैसे इस्ट इंडिया कंपानी ने अपना जो पावार है पूरी बेंगल में ले लिया था अभी इसके बाद हम आज टोड़े विल लॉन एक्सपैंशन अपदा कंपानी रूल यह जो कंपानी था इस्ट इंडिया कंपानी उन्होंने कैसे एक्सपैंड किया और क्या-क्या नया रूल्स एंड रेगुलेशन सा उनके अंदर उन्होंने लाया था इस्ट इंडिया कंपानी जो इंग्लेश गोर्मेंट था उन्होंने एक एक नियम उन्होंने 1773 एड में पास गया था जिसकी मुताबिक एकरडिंग यहने के जिसकी मुताबिक तो वेच दा गोवनर अफ बेंगल नॉट नबाव गोवनर अफ बेंगल वास मेड दा गोवनर जेनरल जो गोवनर बेंगल के थे उनको गोवनर जेनरल में बना दिया गया and all the trade and political activities of the company यानि कि जो governor general थे उनके अंदर all the trade जितने भी trade means your business and political activities जो भी राजनितिक political activities होता है of the company were brought under his direct control जो भी business हो, जो भी political activities हो कुछ भी decision लेना है the whole is, the master is your governor general governor general के हाथ में सब पावर आ गया था the Mumbai, Madras, Governor and his council were brought under him यानि कि साथ में Mumbai और Madras उसके भी जो council से उनके अंदर आ गया था thus Warren Hastings, this photo is Warren Hastings, the first governor general of our Bengal become the first governor general of India जो की Bengal में आय थे भारत के जो मतलब first governor जो हूँ अगर आपको exam में पुछा जाएगा who was the first governor general in India you have to write this name Governor General Warren Hastings he was the first governor general of India during his tenure यानि की tenure means इनके सासनकाल during his tenure the first Maratha war and the second Maishur war with Haider Ali of Maishur was well governor general Warren Hastings के सासनकाल में उनने जो पिरियट से जो पिरियट तक governor general की पोस्ट में थे उनकी tenure में ओ सासनकाल में first Maratha war पहला Maratha war and second Maishur war Maishur किसका? Haider Ali अप Maishur ये war हुआ था ये यूद्ध माराथा war and your Maishur war Haider Ali जो कि Maishur का नवाब थे उनके साथ हुआ था the problem for the East India Company increased because it had to face both the powers simultaneously यानि की East India Company के साथ अभी धिरे धिरे जब वारने रिस्टिंग थे problems आने लगा क्योंकि एक माराथा पावर एक Maishur पावर ये दोनों पावर धिरे धिरे इंक्रेस कर रहे थी तो East India Company को साथन करने के लिए उनकी प्रोविंस आगे बढ़ने के लिए थोड़ी तकलिफ हुई ये जब प्रोब्लम आई तब East India Company ने क्या क्या जो गवरनर जेनरल वरन हेस्टिंग थे उनकी जगे पे करन्वालिस को उनकी पोस्ट दे दिये दियूरिंग दे टेनर अफ करन्वालिस के सासनकाल में दा थार्ड महिशुर वर टूप्लेस विथ टिपू सुल्तान करन्वालिस के साथ क्या हुआ जो अपना सेकेंड महिशुर वर वा था उसके कौन थे कमांडर इंचिप हैदर अले महिशुर के नवाब जो सेक्थाड जो महिशुर वर वा तूप्लेस विथ टिपू सुल्तान दा ग्रेट हीरो अप दा हिस्ट्री कौनवालिस से जब गवनर जेनरल की पूस्ट में आये थे तब थार्ड महिशुर वर तूप्लेस विथ टिपू सुल्तान टिपू सुल्तान वांके मैशूर के किंग थे Famously known as the Tiger of मैशूर वो इतने बहादूर थे, इतने ब्रिलियंट थे कि मैशूर की सासनकाल में जब टिपू सुल्तान सासन करते थे उनको Tiger of मैशूर बोलाने याने कि मैशूर के चिता किसको बोलते थे? टिपू सुल्तान को बोलते थे The company had to join hands with the Marathas and the Nizam to defeat टिपू सुल्तान तो company कितनी politics क्या देखो students जैसे आपके मैंने आपके याद के लिए अभी मैं बता दूँ जो Bengal की नवाब थे सिराजु दला उनको जब robot tribe ने सोचा के उनको हरा नहीं सकते हैं तब उन्होंने क्या क्या था आपके मिर्जाफोर एंड सेट हमी चांद को सिराजु दला की नवाब मतलब कमांडर इंजो चीप थे उनको हाथ में लेके फिर बाद में सिराजु दला को उन्होंने वार में बेटल अप पलासी में उन्होंने हरा दिया था सेम प्रोसीजूर यहां पर भी लेने लगे जब कर्ण वालिस को यह फिलिंग हुआ कि जो टाइगर अप मैशूर टिपू सुल्तान उनको इतना आसान से हरा नहीं सकते हैं तो कमपनी क्या क्या तो इसमें क्या हुआ जब माराथा और निजाम उनको इकठा क्या मिलाया तो इसमें क्या हुआ जब माराथा और निजाम नमबर वन माराथा नमबर टू निजाम नमबर त्री यह फोल्जर अफ इस्ट इंडिया कमपनी यह समें तीन मिल गए यह तीन मिलने के बाद वार हुआ वार में क्या हुआ टिपू कुड़ नोट विन क्योंकि टिपू सुल्टान अकले थे तो इसकी रिजन से क्या हुआ टिपू कुड़ नोट विन एगंस्ट दा कॉंबाइंड फोर्स एंड हर्ट तू एसेप्ट दा ट्रीटी तो उन्होंने क्या क्या फिर इस यूद में ओ जीत नहीं पाये थे टिपू सुल्टान तो जब हार गये थे फिर कुछ ट्रीटी यानि की जो संदी होता है कुछ एग्रिमेंट्स होती है फिर वो एग्रिमेंट्स लेने के लिए टिपू सुल्टान मजबूर थे